हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ओन मंच पे फ्रेंट्स जैसे कि आपको पता है कि हम हससी और रेलवे के एक्जाम्स के लिए साइंस का जो पोर्शन है वो कवर कर रहे थे और पहले इससे पहले मैंने ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम का एक पार्ट जो उसमें धमनिया यानि आर्टरीज शिराई यानि वैंस के बारे में आपको पढ़ा दिया था तो दिखें जो बाते हम पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल बेसिक बाते हैं जिस टोपिक के अकोडिंग हम देखेंगे कि किस टोपिक को कितना डीपली पढ़ाना है और किस टोपिक से कहां तक वो कोशन पूछ सकता है ऐसा नहीं है कि सारी कि सारी साइंस को आप डीपली पढ़ इससे वो आपसे basic basic बाते जो हैं वो पूछेगा otherwise chemistry या chemistry से reaction पूछते तो वो deeply पूछ लेता है तो उनको आप थोड़ा deeply कर लेंगे लेकिन जो chapter basically हम से question पूछेगा जिन chapter से उन chapters का हम basic portion जो है वही वही cover करेंगे ठीक है friends तो चलेगा शुरू करेंगे तो रत्परी संचरण की अगर हम बात करें तो इसमें मैंने आपको जिन लोगों ने पहले वाला जो पार्ट है वो नहीं देखा वो प्लीज वो वाला हिस्सा भी देख लें ताकि आपको अच्छे से चीजे जो हैं वो समझ में आ जाएं तो blood circulatory system में मैंने जो आपको portion करवा दिया था वो था धमनिया और शिराई यानि arteries और veins मैंने आपको बताया था कि धमनिया जो है arteries जो हैं वो heart से दूसरे अंगों में blood लेकर जाती हैं यानि धमनिया जो हैं वो blood supply करने का काम करती हैं यानि दूसरे अंगों को और उनके दव दिया में लेकर को नाती हैं शिराईं यानि veins ठीक है और मैंने बोला था कि सभी arteries जो हैं सभी धमनिया जो हैं वो शुद्रक्त संचारित करती हैं यानि pure blood को लेकर जाती हैं ठीक है लेकिन एक मातर ऐसी artery एक मातर ऐसी धमनि जो शुद्रक्त का संचरन करती है यह पल्मोनरी और सभी शिराईं वापिस जो blood लेकर आती हैं heart में वो impure होता है लेकिन एक मातर ऐसी वैन एक मातर ऐसी शिरा जो शुद्रक्त लेकर जाती है हिर्दय के बाएं भाग में वो होती है पल्मोनरी शिरा तो यहां तक मैंने आपको पढ़ा दिया था circulation पढ़ा दिया था वो बाते हम पढ़ेंगे otherwise heart को हम completely पढ़ेंगे glands वाले चप्टर में ग्रंथियों वाले चप्टर में तो दिखेंगा हिर्दय की अगर हम बात करें तो इतना तो हमें पता है कि यह blood pump करने का काम करता है रग्त को pump करने का काम क्या होता है हिर्दय का ठीक है तो विभिन अंगों म अगर आप से पूछा जाए हिर्दय किस में उपस्तित रहता है तो हिर्दय आवरन हिंदी में क्या बोलेंगे इसे हिर्दय आवरन और इसी word को English में बोला जाता है pericardium क्या बोला जाता है friends pericardium यह pericardium नामक ठैली में उपस्तित रहता है और हिंदी में भी आपको कुछ ही लिखा मिलेगा कि यह pericardium नामक ठैली में जो है वो उपस्तित रहता है हार्ट हिर्दय जो है यह रिदय आवरन यानि पैरी कारडिय नामक ठैली में उपस्तित रहता है यह बात आप ध्यान में रखेंगे उसके बाद सुनो कि यह इसको अगर आपसे पुछा जाए कि हि हारी चोट होती है उनसे कोन बचाता है तो कोन बचाता है पैरि कार्डिय जिस थैली में उपस्तित रहता है Himuk उसके बाद में नेक्स पॉंट क्या बनेगा जहां भी ऐक बात सुनिएगा जहां भी कारडियो वर्ड आएगा तो बात किससे से रिलेटेड होगी कार्डियो वर्ड की बात जो होगी वो हार्ट से रिलेटेड होगी किस से हार्ट से जहां भी कार्डियो वर्ड रहेगा आप ऐसा समझ लेना कि किसकी बात हो रही है हार्ट की बात हो रही है उसके बाद भी नेक्स पॉइंट देखिएगा next point क्या होगा friend कि हिर्दय हिर्दय हावरन यानि pericardium नमा थैली में उपस्तित रहता है हिर्दय के अध्यन को आप से पुछा जाए क्या बोलते हैं हिर्दय के अध्यन को study of heart हिर्दय के अध्यन को बोला जाता है friends cardiology यानि यहां भी देखेगा आपको क्या वर्ड देखने को मिला cardio उसी तरीके से आपको बोला जाए कि हिर्दय के हिर्दय के हिर्दय की जाँच करने वाला उपकरण हिर्दय की जाँच करने वाला उपकरण है cardio meter उसी तरीके से आपसे पूछ लिया जाए कि हिर्दय की गती को graph पर अभी लेखित करने वाला उपकरण हिर्दय की गती को graph पर अभी लेखित करने वाला उपकरण कौन सा है यह आपसे पूछ लिया जाए तो आप क्या बताएंगे कि हिर्दे की गती को ग्राफ पर अभी लेखित करने वाला जो उपकरण है उसे हम बोलते हैं ECG जिसकी फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रो कार्डियो ग्राफी इलेक्ट्रो कार्डियो ग्राफी यानि इर्दे की गती को ग्राफ पर अभी लेखित करने वाला जो उपकरण है उसे हम बोलेंगे ECG Electrocardiography क्या बोला जाएगा friends Electrocardiography अब देखिए ये कुछ इस तरीके से दिखता है मतलब एक TV की तरह होता है ये जो TV है ये किस तरीके से काम करता है कि अगर इसमें इस तरीके से लाइने चल रही है तो मतलब है कि अभी जो है सांसे चल रही है लेकिन अगर ये लाइने जो हैं इस तरीके से सिधी हो जाएं तो मतलब इनसान की जो धड़कन है वो रुक चुकी है ठीक है तो ये तो है ECG उसके बाद में देखिएगा next point हिर्दे का अगर आपसे पूछा जाए वजन हिर्दे का वजन कितना होता है हिर्दे का वजन पूछा जाए कितना होता है तो हर्ट का वजन होता है 300 gram हिर्दे का वजन जो होता है वो लगबग होता है 300 gram होप सो आपको इतनी बाते समझ में आई होंगी उसके बाद में friends मैं आपको एक बात और बता दू कि अगर आप जिक्के के questions की या कुछ इस तरीके से political science के question की और science के questions की आप देखना चाते हो 10-10 minute की वीडियो तो मैंने unacademy पर भी वीडियो डाल रखी है ठीक है उसका link आपको मिल जाएंगा वो सिरफ 7-7-8-8 minute और 10-10 minute की वीडियो है जिसमें practice question previous year के करवा रखे है political science के भी वहाँ जाकर आप उन वीडियो को देख सकते हो बिल्कुल free है वो वीडियो आप description में आपको link मिल जाएगा उन वीडियो का वहाँ से आप जाकर उनको देख सकते है बहुत असान तरीके से मैंने करवा रखा है वहाँ पर explain करके तो वह आप देखिएगा उसका link आपको description में हम देदेंगे ठीक है तो यहाँ पर देखिएगा next point देखो आप लोग कि अगर आप से पूछ लिया जाए कि हिर्दय की दड़कन कम हो जाने पर उसे समान्य स्थीती में लाने वाला उपकरण कौन सा है तो देखिए हिर्दय की दड़कन कम हो जाने पर उसे समान्य स्थीती में लाने वाला उपकरण कौन सा है तो देखिए हिर्दय की दड़कन कम हो जाने पर उसे समान्य स्थीती में लाने वाला जो उपकरण है उसे हम बोलते हैं पेसमेकर कहा जाएगा अब देखो उससे भी important बात अब कौन सी है कि अगर आप से पूछ लिया जाएगा कि हिर्दे से मास पेशियों को हिर्दे से मास पेशियों को रक्त पहुचाने वाली धमनी कौन सी होती है तो हिर्दे से मास पेशियों को रक्त पहुचाने वाली धमनी कौन सी होती है तो हिर्दे से मास पेशियों को रक्त पहुचाने वाली धमनी कौन सी होती है तो क्रोनरी धमनी जो होती है क्रोनरी आर्टरी जो होती है वे हिर्दिय से मास्पेशियों को क्या पहुँचाती है अब इसमें किसी भी परकार की रुकावट होने पर अगर इसमें किसी भी परकार की रुकावट होती है तो इंसान को heart attack का सामना करना पढ़ सकता है यानि हिर्दिय घात या heart attack जिसको बोलते हैं in English में उसका सामना करना पढ़ सकता है किसमे रुकावट होने पर करोनरी धमनी में उसके बाद में नेक्स पॉइंट देखिएगा अब ये बात तो आपको पता ही है कि समान्य मनुष्य का हिर्दिय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है तो हम बोलते हैं कि बहतर बार ये तो सबको पता है कि समान्य मनुष्य का हिर्दिय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है बहतर बार धड़कता है ये बाता में पता है लेकिद एक्जाम में आजकल कोशन पूछा जाता है कि बुरूण आवस्था में मनुश्य का हिर्दय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है तो लग भग 150 टाइम्स लग भग 1500 बार एक बच्चा जो बुरूण आवस्था जिसे हम बोलते हैं उसका हिर्दय जो है वो धड़कत है क्लियर है कितनी बार देड़ सोगा उसके बाद चलिए नेक्स्ट कोशन जो है वो क्या है नेक्स्ट कोशन अगर आपसे पूछ लिया जाए वो क्या बनेगा अनकेडमी वाला जुरूर आप देख लेना काफ़ी इंपोर्टेंट वीडियो मैंने वहां पर डाल रखी है अगर आपका मन करें तो जुरूर देखिएगा उसको ठीक है क्योंकि बेनिफिट मिलेगा आपको वहां से छोट छोटी वीडियो हैं चलते फिटते अब देख सकते उसके बाद देखिएगा अब हमें पता है कि हिर्द्य का काम जो है वो ब्लड पंप करना है तो आप से बुछा जाए हिर्द्य के द्वारा एक धड़कन में कितना रक्त पंप किया जाता है हिर्द्य के द्वारा एक धड़कन में कितना रक्त पंप किया जाता है तो आप क्या बताएंगे कि हिर्द्य के द्वारा एक धड़कन में सतर मिली लीटर रक्त को पंप किया जाता है हिर्दे के द्वारा एक धड़कन में कितना रक्त पंप किया जाता है 70 मिली लीटर अब देखो हम बोलते हैं कि मतलब किसी भी काम को करने के लिए जो हम सारा दोस्ट ठेराते हो किसको ठेराते हर्ट को लेकिन जितना भी कंट्रोल होता है हमारी बोडी का वो किसके पास होता है दिमाग के पास हालांकि जो हर्ट खुद पावरफुल है लेकिन इसका कंट्रोल भी किसके पास होता है दिमाग के पास होता है तो आप से पुछा जाए कि मस्तिश्क का कौन सा भाग मस्तिश्क का कौन सा भाग हिर्दे की धड़कनों को नियंत्रित करता है मस्तिश्क का कौन सा भाग हिर्दे की धड़कनों को नियंत्रित करता है तो मस्तिश्क का कौन सा भाग करता है जो मस्तिश्क का सबसे पीछे का भाग होता है मेडूला ओबलोगेटा ये मस्तिश का सबसे पीछे का भाग होता है मेडूला ओबलोगेटा जो मस्तिश के सभी भागों को किसे जोडता है मेरू रज्जू से जोडता है ठीक है अब यहाँ पर दीखें मस्तिश का कौन सा भाग यह वाला भाग ने जोड़ता, मेरूरजु ही यही बनता है, यह पीछे वाला जो भाग है, मेडूला अब्लोगेटा, यही बाद में जाकर क्या बन जाता है, मेरूरजु बन जाता है, ठीक है? तो मस्तिश का कौन सा भाग हिर्दे की धड़कनों को नियंतरित करता है, मेडूला, ओबलोगेटा जो है वो नियंतरित करता है, उसके बार में देखेगा, ऐसे कुछ हार्मोन भी है, जिनकी वज़ा से हिर्दे की धड़कनों का नियंतरित किया जा सकता है, कौन से कौन से हार इसे हिंदी में अधी वरिक भी कहा जाते है क्या बोला जाता है अधी वरिक अडर्नलीन यानि अडर्नल गरंथी से क्या सत्रावित होता है अडर्नलीन हार्मोन उसी तरीके से हमारे गले में एक गरंथी पाई जाती है थाइराइड गरंथी थाइराइड गरंथी इस ग्रंथी से एक हार्मोन सुत्रावित होता है जिसका नाम क्या होता है थायोरिक्सिन एक ये थायोरिक्सिन हार्मोन और एक ये अडर्नलीन हार्मोन ये दोनों के दोनों सवतंतर रूप से हिर्दे की धड़कनों को नियंतरित करते हैं तो आप से पूछा जाए कि किस हार्मोन क के द्वारा हिरदय की धड़कनों को नियंतरित किया जाता है तो इन दोनों के नाम बता दोगे अड्रनलीन और थारिक्सिन तो चलिए आज के लिए इतना ही थैंक यू फ्रेंड्स और उसके बाद में एक बात और बता दू अनकेडमी का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाए तो आप बने रही हैं अनकेडमी पे भी फोलो कर लीजिए ताकि वहां से भी आपको बेनिफिट मिले मैथ और जो है आपने रेलवी के फोम भी भरे होंगे उसके लिए भी और HSCC के लिए भी तो चलिए है फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक कर देना शेर करना ना भूलिए अपने फ्रेंड्स में ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने का दिल करें और उसके बाद में जन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले ताकि जो भी नहीं वीडियो डाले उसकी नोटिफिकेशन आपको screen पर मिल जाए Thank you friends All the best for exam